हेलो दोस्तों, RKMixEntertainment चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज क्रिकेट के इतिहास में एक ऐतिहासिक दिन था, क्योंकि जो आज इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के बीच में 3rd टेस्ट मैच खेला गया, इसमें इंडिया ने केवल दूसरे दिन ही पूरे पूरे दूसरे दिन भी यूज ना करते हुए इस मैच को शानदार 10 विकेटों से अपने नाम कर लिया। दोस्तों दोस्तों आज का मैच बड़ा ही ऐतिहासिक था, क्योंकि इस मैच में सेकंड डे में ही रिजल्ट आ गया, जबकि दोनों टीमों ने अपनी दोनों इनिंग्स खेली, उसके बावजूद भी केवल 2 दिनों में ही रिजल्ट आ गया। दोस्तों, अब मैं आपको शॉर्ट्स में बताता हूं कि पूरे मैच में क्या-क्या हुआ, कौन सा player man of the hero रहा, मैच ऑफ द हीरो रहा। अक्षर पटेल इस पूरी टेस्ट मैच के मैच ऑफ द हीरो रहे, उन्होंने काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की। दोस्तों, इंग्लैंड ने इस मैच में टॉस जीतते हुए पहले बल्लेबाजी का फैसला किया था। दोस्तों, इंग्लैंड की टीम पहली इनिंग्स में केवल 112 गेंदों, 112 रनों पर ऑल आउट हो गई और उसके जवाब में इंडिया अपनी फर्स्ट इनिंग्स में 145 रनों पर ऑल आउट हो गई। दोस्तों, इंडिया के जो इंग्लैंड का जो पहली इनिंग्स थी उसमें अक्षर पटेल ने काफ़ी अच्छी गेंदबाजी करते हुए 6 विकेट लिए और जो इंडिया की इनिंग्स थी उसमें इंग्लैंड की काफ़ी अच्छी बॉलिंग रही और रूट ने काफ़ी अच्छी गेंदबाजी करते हुए 5 विकेट लिए। इंग्लैंड की टीम जब सेकंड इनिंग्स में खेलने उतरी तो इंग्लैंड की टीम फर्स्ट इनिंग्स से भी काफ़ी बेकार खेली, वो केवल 81 रनों पर ऑल आउट हो गई। इस प्रकार इंग्लैंड की टीम ने इंडिया के सामने जीत के लिए 49 रनों का टारगेट रखा। सेकंड जो इनिंग्स थी इंग्लैंड की, उसमें भी अक्षर पटेल ने काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की। अक्षर पटेल ने 5 विकेट लिए इंग्लैंड की सेकंड इनिंग्स में। इस प्रकार उन्होंने टोटल इस मैच में 11 विकेट लिए और जो कि मैच ऑफ द हीरो रहे इस प्रकार से। दोस्तों, आज इंडिया की टीम ने जब उन्हें 49 रनों का टारगेट लिया तो बिना कोई विकेट गंवाए उन्होंने बड़ी ही इजी तरीके से रोहित शर्मा और शुभमन गिल ने 49 रनों का टारगेट चेज कर लिया बिना कोई विकेट गंवाए। इस प्रकार इंडिया की टीम ने ये मैच शानदार 10 विकेटों से अपने नाम कर लिया। दोस्तों दोस्तों ये एक ऐतिहासिक मैच था। इस सीरीज में इंडिया ने 2-1 से बढ़त बना लिया है। पहला जो मैच था इंग्लैंड ने जीता था, दूसरा इंडिया ने और ये तीसरा इंडिया ने जीता, जो कि एक ऐतिहासिक जीत है। एक तो इन इस मैच में पूरी 30 विकेटें गिरी, वो भी केवल 2 दिनों के अंदर। पहली बात तो ये काफ़ी ऐतिहासिक है। उसके बावजूद अक्षर पटेल ने 11 विकेट लिए, काफ़ी अच्छी गेंदबाजी उन्होंने की। फिर 2 दिन पूरे ना खेलते हुए भी इस मैच का रिजल्ट आ गया। इंडिया ने 10 विकेटों से ये मैच जीत लिया, जबकि दोनों टीम्स ने अपनी दोनों इनिंग्स खेली, उसके बावजूद भी केवल 2 दिनों में ही ये रिजल्ट आ गया। काफ़ी ऐतिहासिक मैच है दोस्तों, काफ़ी रोमांचक मैच था। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव हर जगह इसे मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करें ताकि उनको भी इस मैच के बारे में पता चल सके। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में आप हमें बताएं कि आपके हिसाब, हिसाब से कौन सा player match of the hero रहे इंग्लैंड की तरफ से और कौन से player match of the zero रहे इंग्लैंड की तरफ से, और ऐसे ही इंडिया की तरफ से कौन सा player match of the hero समझते हैं आप और कौन सा player match of the zero समझते हैं। और आप ये बताएं कि ये सीरीज क्या इंडिया आराम से जीत लेगी या ये बराबरी पर ख़त्म होगी। जो भी आपकी राय है हमें कमेंट सेशन में लिखकर जरूर बताएं दोस्तों। और दोस्तों इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।